क्या कर रही है एक्जाम टाइम ने जब मैं पढ़ने को कहती थी तब ये मंदिरों के चक्कर लगाती थी अब रिजल्ट आने का वक्त है तो तुलसी की चक्कर लगा रही है तो क्या इसकी अंपायर बनी हुई है कैलकुलेटर हूँ अरे रे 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 किस्मत अच्छा सुनो तो जबान पर ताला क्यों लगा हुआ है हालो जब तक रिजल्ट नहीं आजा तक लो टॉक्त वो क्यों तुड़ेइज म्यूट दे क्या यू नो म्यूट पूल साइलन्ट मॉन्वर्थ है हे भगवान आप और आपकी इंग्लिश यह इंग्लिश नहीं बोल सकती ना इसलिए पहने मर्लिंग यहाँ तुम से तुब बात करने का कोई पाइदा ही नहीं है तुम्हारे पापा जिनों ने तुम्हें सिर पर चड़ा रखा है ना उन्हीं की खबर लेती हूँ कहा है बेटी तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करना मैंने भगवान की 21 अगरमत्ती जला कर आठी की है तुम फर्स क्लास से पास होगी तभी डाउट है फर्स क्लास की बात कर रहे हैं बाप और बेटी दोनों एग जैस ही ओ माई संग माम फुट सम्मोर धूप मार्क्स और ज्याद आएगी जरूर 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 एक भी दिन मैंने इस लड़की को बढ़ते हूँ नहीं देखा और ना ही कभी इसके हाथो में मैंने किताब देखी है तो ये पास कैसे हो जाएगी जैसे हर साल पास होती है वैसे ही ह यह ज कैसे हो सकता है हाती हर साल का अहीं जीतेंगे माँ जरूर यह मैंज भी तो तुझे संभालने के लिए तेरे पापा खड़े हैं यह पर यूट्र mismosक्री षूर कं Wait aек दिन कोई दूसरा लड़का जब तेरी लगाम खीचेगा न तब तुझे पता चलेगा पापा देखू न पापा ही वो लड़का लेकर आएंगे जो पेरी लगाम खीचेगा देखेंगे देखेंगे वो तुम्हें पूलो का हाल प्रताएगा या फिर लगायदार खीचके पापा हमें ममी की ज़रूरत है क्या ऐसा क्या नहीं ज़रूरत है अगर आप कहें तो मैट्री मोनी पर दूसरी ममी खेंदो आरे नेखी और पूछ पूछ वैसे भी एकी चेहरा देख देखके मैं बिलकुल पक चुका हूँ लाइफ में चेंग चाहिए है ओ हलो शाकल देखी है अपनी दूसरी शादी करेंगे लो जीजा जी आगए जीजा जी नमस्ते नमस्ते आजे सब ठीट रहे है न हाँ है सब ठीट है अब हैं सब ठीट है अब आप आगए है ना शादी में राउनक आजाई है हम तो शादी की रसमें होते ही यहां से चले जाएगे आप और आपकी वहनी आपक पस्ता करें आओ अंजर चले आपको भी समानलो सब काप चलो आओ अजर चले तो यारी कितनी अच्छी की है ना नौट बैग इंश्माली नानीजी सा नाइस असी नामस्ते जी ओगाद यह सारी समाला कितना मुश्किल होता है यह नो डोन गेट एगजिट सो मच एकसाइट इकसाइट यह क्या तुम्हारी सारी तो ट्रापिक सिगनल की तरह हर दो मिट पे फिसल जाती है हाओ अच्छी से बंगा करो स्वारी नानीजी भूल गए थी आप कितनी प्यारी है जो छुपाना चाहिए वो तो छुपाती नी और मूँ छुपा कर भाग गए स्ट्यूपिड गल नानीजी जूस ने लीजी जूस मुस बिलाने के लिए मैं हू ना लाओ लाओ भूस दो जाओ जूस भी ओके कितनी अचीव है ना जिस्ट टेल मी वेर इस अवर एनिमी यावर हाँ कहा है दिखने रही तेको तो आ गई तो तादी दिखो आ गई कर दू की तरह ओ दुलार रानी नानी मैं त अच्छी हूँ आप भी बहुत अच्छी होगी ना और ये तो एक्टम मस्त होगी वैसे मैंने एक उर्टी-उर्टी ख़बस होगी है विंड न्यूस प्रोसीड मैंने सुना है कि इस बार भी तुमने एक फिर्स्ट क्लास से पास किया कॉली के लिए सेचुरी बारना कोई पर मेरी पसंद हमेशा एक नंबर की होती है मेरा होने वाला पती फॉरण में रहता है राज कुमारों जैसे शान है उसकी इसलिए मेरी शादी ते तुम घड़ा के से हो रही है है ना रे? इसलिए का उतना भी क्या दिखावा करना पता है अपनी पोती के लिए में कैसा लड़का ढून कर लाओंगी जब उसकी एंट्री होगी ब्लास्ट होगा उसके आने पर भगवान खुद बैंक बगदाएंगे वह बादल उपर लिखकर मेरी पोती पर लिटा कुछेगा जब इतार hop राफ नहीं जयार तुफांगी नहीं लिए सिंटरा अंगी आना भात्त बैंक झीन अगज अगर सुड़ीं कर दो, अगर सकतक था हुआवारा हुआ हुआ था क्यों युटा था हुआ था हुआ हुआ पार अटनके कि में लुटा हुआ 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 दो झाल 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 गर के अंदर? आँ म, य, मे डूडिया है मुझे तो दाल मे कुछ काला लग रहा है डाल काली नहीं है सार क असमिस्पेशल डूडिये बना चलो निकलो पर कियो ऋसेहर अबे निकलो सपेशल डूडिये कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना अच्छी है ना सूपर गीता कम हीर सिट डाउ क्या हो अधादी कितनी अच्छी लगाई यह न इस तुमने लगवाले रुक लगवाले महंदी लगाओ इसे अरे लगाओ कितनी लगवाले महंदी लगवाले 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 अब इभी नहीं दिखा? इए वो फैन बंकरना सीधी हवा आरे है महंदी कराब हो रही है सॉरी, प्लीज इए वो बंकरना सीधी है आज का दिन आज के दिन का कब से इतजार था मुझे आज आया है तो तकलीफ हो रहे है हलो, हलो क्या है ये सब अंकल बेटी की शादी आपने खुशी-खुशी कर दी और अब आप लोग बच्चों की तरह रोते जा रहे हैं मैंने इसे अपने हाथों से पाला है और अब ये मुझे छोड़ कर जा रही है तो दुख तो होगा न ऐसे कैसे विदा कर दो क्या अंकल आंटी भी तो अपना घर छोड़ के आई थी आपकी ममी भी तो घर छोड़ के आई थी ये मत सोची कि आपके बेटी दूर जा रही है तो आपका रिष्टा तोट जाएगा ये सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है माबाप को उसके अंदर एक आत्म विश्वास भर के बेजना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है वहां हस्ते हस्ते चली जाए बल्कि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहन शीलता सबसे बड़ा गुण है आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुख लाएगा हमेशा खुछ रहना बेरी बच्ची बिल्कुल सही कहा तुमने बेटा भले ही तुम हमसे उम्र में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्दी नहीं बजे यह ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसम सा हो जाता है पर तुमने हम जैसे मादा पिता को आज हमारी जिम्हेदारियों का एहसास करा दिया है मुझे गर्म है तुम्हारे मादा पिता पर जिन होने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो बेटा मैं मिलूरू सर यह रहा मेरा कार्ट ओ, MK Constructions सुना है मैंने हमें सकता जिम्हें सकता जिम्हें अपने भाईया जी, जब से आप गाउं गए हैं, तब से साहब को देखिये नपी ही रहे हैं एई, हारे आप, पहले तुमने कभी नहीं पी, फिर आप क्यों पी रहे हो देखिये डाड, मैंने आपको परमिशन दी थी सिर्फ एक पैक पीने की आपको कहा था, लाइट ड्रिंकिंग करना तो आप टाइट होके बैठ गया हैं वो, तुम घर पर नहीं थे, तो मैं अखेला पड़ गया था, इसलिए पेक पर फेक पीता चला गया ठीक है, लो नहीं पियो I love you, I love you, I love you, my son तुम्हारे अलवा, मेरा और कोई नहीं है और आपके बिना, मैं भी कुछ नहीं हूँ अब ये नाटक बंद कीजिए, मैं आ गया हूँ न, इसकी क्या जरूरत है? बिल्कुल नहीं, नहीं प्योंगा ठीक है, तो आप सो जाएंगे? चलिए अब बिल्कुल नहीं है Sir, government नहीं हाईवे और एरपोर्ट के टेंडर के लिए खबर वजवाई है इम दोनों प्रजेक्ट्स में से एरपोर्ट का प्रजेक्ट बहता रहा है No, no, I think highway is a better project क्योंकि इसमें हमें experience भी है ये हमारे लिए एक निया चालेंज होगा अगर हमें एरपोर्ट प्रजेक्ट मिलता है तो हमारी कंपनी प्रफाइल से इसको फाइदा होगा पर highway में ज्यादा प्रफिट है You don't know the profit in airport हाँ बिल्कुल I support for airport, sir I do, sir Even I Highway वाला प्रजेक्ट बहता है, sir Me too Me too Sir, decision is yours Please take a call Encoded by Baba HD.com Good morning, sir Good morning Thank you हम यह डिसकोस कर रहे हैं कि Highway प्रजेक्ट बहता रहा या एरपोर्ट आपका क्या केना है, sir Damn Yes, sir But Damn, क्यों? सर्वो करनाटक में KSR है तोंका भद्रा है और एक है हाँ, लिंगन मक्की हालमती, हारंगी, हेमावती, कोदसली वानिविलास सागर, शांती सागर, बसव सागर, रिनुका सागर हरिद्रा, राजालक्षमन गोड़ा कनवा, कद्रा, भद्रा, सुपा टोटल, वहां सत्रा मेजर डैम्स है पर हमारी कंपनी यह डैम बनाएं इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भीज़ें बट वाई? लाइफ सेवियर लाइफ सेवियर? फो हूम? फार्मर्स फार्मर्स? वाई? जब ही हम बड़े-बड़े इंवेंटर्स की बात करते हैं हवाई जहाँ सैटलाइट और बजली इंवेंट करने वालों की बात होती है लेगिन मेरा मानना है सबसे बड़ा इंवेंशन और उसे इंवेंट करने वाला किसान और उसकी बसर है अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो इंवेंशन कैसे करेगा? पर हमारे कमपी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इनसान जो खाना खा रहा है वो उन किसानों का कर्जदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया तो हम लोग जिन्दा नहीं मचेंगे अगर आजकल हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नजर आता है लेकिन जो डैम हम बनाएंगे वो हर उस किसान की जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल living लगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इससे उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटेट सारे डॉकिमेंट्स वेडी है जिस जमीन पर हम मलेशन कंपनी के साथ मिलकर केमिकल फैक्ट्री बनाना चाहते थी सपकार ने वहां डैम बनाने की पर भीशत दे थी अगर उसे रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेवाल करूँगा मीडिया वाले हंगा मखणा करतेंगे तो ये मामला तुम ही सम्हालो ठीक है ये रहा मेरा विजर्टिंग कार्ड एसी रोन में आराम से बैटकर सडके और बिल्डिंग्स बनाने की बजाए जिस जगह पर हम केमिकल फैक्ट्री बनाना चाहते थे तुम उस जगह पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेहन चीलता नहीं है अगर तुम मुझसे बिड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुँचाने की बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुचाने की थोड़ा बहुत डर लगा की नहीं लगा हाँ, एक याँ रंच नहीं है को नहीं है तो? रिशे तुन नहीं कार दिया, उनका विसिटिंग कार हुआ वाँगोई हाँगोई जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाया है और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यू राज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है मुझे तेरी आँखो में डर नसर आ रहा है टेक केर अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा मैं यह नहीं करूंगी मैं तेरे पापा की तरह तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलूरू में ही रहना होगा और होस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा लक्षमी क्या कराभी है जीके में बताईए ये बच्षी भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होस्टल में रह रही है न और सुन अगर तो बिना वजय यहाँ वहाँ शहर में घूमी न तो तेरी टाउंगे तोड़ दूगी लक्षमी जब तक इसका मन यहाँ नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलूरू में ही रह ले आप जाएए यहाँ से आपकी बाज़े से यह इतने विगड़ गई है ऐसी बात नहीं है माजी माफ पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए अपकी अपने साथ ले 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 गलूरूरू बड़ो तक है ले वो कि ले खाइब जब भीज़े को साथ ले इतने साथ क्या हुआ तुझे, मेरा इशेर में बिल्कुल मन नहीं लग रहा, ना ही कॉलेज में और ना ही हॉस्टिल में, मैं घर वापस जाना चाहती हूँ, शुरू-शुरू में सब को ऐसा लगता है, पर धीरे-धीरे आदत हो जाती है, चल चल के सोते हैं, तुम जाओ, मैं आती सार्या, क्या सोच रहे हो बेटा, कुछ नहीं पापा, बस वो डाम प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहा था, इतना मत सोचा करो बेटा, एंज्वाइव लाइफ, इस पार्टी डाइम, मैं, पापा, मैंने लाइफ में पार्टी वाटी बहुत कर ली, आपको नहीं लगता कि अब थोड़ा सीरियस हो जाना चाहिए, ठीक है अब जाने दू, वैसे, तुम तो शादी में गए थे ना, ए, पापा, अरे, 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 सुनो तो सही, वहाँ कोई लड़की वर्ट का भी नहीं रही, पापा, सही टाइम पर बता दूँगा, टाइम, हाँ, मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में निकाल दी, और इस पीच, तुम सारे बच्चे कब बड़े होगे, मुझे पता भी नहीं चला, इस बात का मुझे कोई दुख नहीं, क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता था, कि जो मैं न जी पाया, वो जिंद मैंने जिंदगी की जो खुशिया मिस की, चाहूंगा उन्हें तुम जी हो, पापा, हर पिता अपने बेटे से, हमेशा कहता है कि पढ़ो और काम करो, लेकिन एक आप हैं कि, मुझे जिंदगी जीने के लिए कह रहे हैं, पापा, यो तो बोल्स पेस्ट फादर, यो दो बोल हैं, बहुत मज़े कर रहा हैं, काई के मज़े, तुझे क्या पता मेरी हाल, कैसे हैं भाईया, ठीक हो भाभी, थांक यू, वैसे आप कैसे हैं, ठीक हो, ची रही हूं इनकी क्रिपासे, कितनी छूटी है यह, यह सुनना, मुझे तेरी एक हल्प चाहिए थी, है, तु बोलना क्या चाहिए, मैं अपनी जान दे दूँगा तेरे लिए, हाँ, जान नहीं चाहिए, बस गिता का बाबट चाहिए, यह लो, अभी तो तु मेरे लिए जान देने वाला था ना, तु मेरी बीवी को जानता नहीं है, वो दिखती बंदी है, लेकिन अंदर से एक दम बंदा है क्या है, मतलब मैं उसके स्वभाव की बात कर रहा था, बहुत बड़ी गुंडी है वो, यह मत भूल कि तु मर्द है यार, मर्द, अबे जब से शादी हुई है, तब से मैं भूली किया हूँ कि मैं मर्द हूँ, अबे क्या बोल रहा है, कम ओन, बी अ मैन, भारी आवाज में किसने बुलाई है, है नेना, हाँ बोलो, मुझे गीता का नमबर दो, किसलिए है, उसकी कॉलर रुटिन मुझे चेक करनी है, तुमें इससे क्या, तुम बस नमबर दो, ठीक है, तो अंदर अको ले लो, अरे भाई, कहा आप रही ये लगता है, अगर मुझे पहले पता होता पर तुम दूसी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे, फ्लर्ट? वो क्या होता है, बेबी? आच्छा, चूटे मकार कहीं के, उसका नमबर चाहिए, दूनमबर, बेबी, नमबर में अपने लिए नहीं, भाई के लिए मांगा है, आपने इनसे नमबर मांगा क्या, नही नमबर मिला क्या, मिला, तो दे ना, अरे, क्या हुआ या, उसने मुझे कई दिनों तक पीटा, तेरी वज़े से आज भी पीटा गया भाड में जा तू, अबे, वहां मज़ा, वहां तेरी बीवी है, आपने मम्मी, या नमबर दे ना, पीस या, नहीं मिल सकता समझा, क्या क सरू मैं, यहां तो महीर बिल्कुल मन नहीं लग रहा इस छीमाव मिल सकती हां, अरे, को कॉल करूं क्या, हां मिला क्या छिकी किलते हु, ओ अरे, क्या हुआ कि उसने, उसका नमबर में लिए, उसने, उसका नमबर देना नमिली, मैंने, तीस, यार हाँ अलो कॉन है तू तू ए अरे देना चोड़ना मैं नहीं दे सकता इसका फोन दा तू तू किया चारू वो कौन है ए लीना तुम्हारा ही नम्मर है न तू तुमने फोन किया है क्या मैं ही हूँ अज तुम्हें बियाग कैसे आ गई वो मुझे तुम्हारे छोटी सी हेल्प चाहिए थी हाँ ओके मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ दो गंटे रोको मैं फ्लाइट पकड़कर आता हूँ ने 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 ऐसा मत करना मत करना मतलग मैं बेंगलूरू में हो बेंगलूरू में? हाई गीता वाट अ सप्राइज मैंने तो सोचा ही नहीं था तुम मुझे फोन करोगी मुझे तो लगा था कि तुम मुझे भूल गई होगी शुक्र है कि तुम्हारे पास मेरा नमबर था मैंने तो एक्सपेक्टी नहीं किया था कि हम इस तरह मिलेंगे तुमने मुझे फोन किया था ना हेल्प करने के लिए क्या बात है बाइक अहाँ बाइक तुम्हारे पास कार नहीं है कार चाहिए तुम कहीं जाना चाहती हो क्या तो बाइक पर चलते हैं ना कराया यह तो बात ही नी कर रही है या अच्छा कॉलेज मेन सब ठीक तो है ना किसी रिष्टेदार के घर पर रुकी हो क्या अच्छा तो पीजी में रुकी हुई हो वो मतलब होस्तेल में रुकी हुई हो अरे, तुम भी कुछ बोलो ना, मैं अकेलाई कबसे बखबख किया जा रहा हूँ, लोग सोचेंगे मैं टपोरी हूँ टपोरी मतलब? चलो शुकर हैं कि मुझ तो खोला, सवाल बूजने के लिए इस है, टपोरी मतलब, मैं ओ, अच्छा सुनो, हम दोनों आटो में चल सकते हैं हम, हम हम, हम हम, हम, हम हम, हम मैंने लोगों को पीछे बैठकर बहुत कुछ करते हुए देखा है, पर तुम दोनों तो इद्दम चुप-चाप बैठे हूँ, शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है कम आन, एंज़ाए दे मिल्जिक या ओ, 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 हा तेरा है होना, तुछको अपना है माना वा, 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 बैजजी, क्या गाना चला है, सुपब, I love you थैंक्यू, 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 मैं ऐसे गाने आप जैसे आशिकों के लिए ही लगाता हू एई, और रोप, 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 रोप रोपता है ना, आशिक किसे बोलने आशिक लगते हैं, क्यों, हम तुझे भाई दायन जैसे नहीं लगरें पड़ा आया आशिक बाला मैडम इसमें गुस्सा वाली क्या बात है गुस्सा इस पर गुस्सा भी ना करू तो इस ओकर में बैटा ही नहीं चाहिए चल बाद एए ए गीता आप जाओ या रुको नहीं पर सुबा तस बजे हो उसल के पार आजाना लगता है लड़ीयों को टाइंग प्याना आता ही नहीं है मुझे तो दस बजे आने को का और खुद अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू रोक एग मिनट अब मैं समझ गया तू पक्का चीटियों की रानी होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा बाइ चलो अच्छा है तुम हस भी सकते हैं अब चले हेलो मैडम ये आटो और बस का चक्कर रोज रोज नहीं चलेगा और इस बाइक को मीलो खीच खीच कर मैं अपनी तांगे नहीं तुडवा सकता प्लीज बैट जाओ आक्सिदेंट भी हो जाए मैं ब्रेक नहीं लगाओंगा मदर प्रोमिस अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तुम्हें पहले ही बता दूँगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड हाँ अफ्रेंड ओ Casey only friend चलो मां तो गरी तुम तो ऐसे डरी हैं जैसे बच्चे पहली बार जूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचेंगे मैं तुम्हें किड्नाप कर रहा हूँ देखो मैं तुम्हें एक इंच भी टच नहीं करूँगा प्लीज आराम से बैठ जाओ पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया फिर उसने कहा फ्रेंड बाद में बनेगी गर्ल्फरेंड और आखिर में बनेगी वाइफ फिर होगी जंड लाइफ यार तु कुछ भी बकवास करता है चुबे अबे तु इन बीवियों को जानता नहीं है अगर मान लो खाते हुए मुँ में बाल आ गया तो हमने पूछ लिया कि कैसे तो बुरी हवा में उड़कर आ गया होगा निकाल के खालो ना चुक चब और जब हम काम से घर वापस आये अगर उन्होंने हमारे कपड़ों पर बाल देख लिया ना जब कोई बारिश नहीं आएगी कोई हवा नहीं आएगी सीधे आंधी तूफान आ जाएगा ये बीविया ना बनाई ही भगवाने हमें पीस पीस कर मारने के लिए अगर मैं पीम बन गया मा तो ये शादी का सिया पाई बैं करा दूगा बस चुक करा बीवियों के बार में ऐसा मत बोल लड़किया ही घर को रोशन करती है तुन्हे वो काना नहीं सुना क्या लड़किया ही घर का असली ची राज स्टॉप कितनी देर से बहुत टाइम हो गया तुससे अच्छा तो दोस्त होई नहीं सकता तुससे अच्छा तुससे अच्छा लग रहे है जो डैम आप यहां बनवा रहे हैं उससे हमारे जिन्दगी फिर से रोशन हो जाईए आप हमारी जिन्दगी में भगवान मन कराएं हम आपके अर्सान मन है यह आप कैसी बाते कर रही हैं यह तो मेरा फर्ज है आपकी तरक्की होगी तो मुझे खुशी होगी मैंने डिसाइड किया है यह पूरा डैम प्रोजेक्ट मेरा बेटा रगू देखेगा तो मिनिस्टर बार बार फोन किये जा रहा है बहुत बार फोन कर शुका है भाई आदे बार बात कर लिए नहीं तो गरबर हो जाएगी और उसको मैं जवाब क्या दो कि हम उससे पिट कर आए हैं एक-एक को देख लेंगे भाई जिनकी वज़ा से ये हालत ही है उस डैम प्रोजेक्ट को तो मैं किसी भी तरह रोक कर रहूँगा अब तक तो ये काम उस मिनिस्टर का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बनाए जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार सरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए जीवा जी साम मंदर ले चलो ठीके साम पर मंदर क्यो गीता को फोन किया था वो वही है मैं उसे जरा सर्प्राइज देना चाहता हूँ साब जी कौन से मंदर जाना है अरे जो राफ्ते में है अरे ये तुने क्या किया जीवा साब जी सॉरी साब जी एए क्या किया तुने जीवा जीवाई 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 झाल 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 प्रभू करो झाल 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 यह जब क्या है? एक मिनट यह त्योहार है मेला लगा है आया एक फोटो लोना शिर्व करो हाँ हाँ बस ओके हाँ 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 तुम्हे पता है ना मुझे इस बिर्कुल पसंद नहीं पिर भी क्या सॉरी फोन दो मुझे फोटोस डिलीट करो मुझे तो अपना फोन देखे हो या नहीं फोन दो मुझे पास बता ना पिछा दो फोटोस डिलीट करे दो तुम्हारे फोन में ये सब फोटोस कैसे आई कब कीजी तुम्हे ने मेरी फोटोस तुम्हारे फोल में मेरी फोटोस क्यों है ऐसे कीजी बिलीट वस वैसे ही तुम्हे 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 प्यार करने लगे हो के बिलीट बिलीटते हो जो में तुम्हे प्यास प्यार करें दो आउर क्या साथ हां दूब कर दोडि़। अच्झं ओृट में, हो राइं! कि प्रह कि अटनोर…! कि अटनोर प्रह्ण पीक में उटन झाती है कि लग ब संत करता है झाल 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 गीता गीता तुम घबराओ मत इस नर्की को कुछ नहीं होगा इसकी फिक्रतों मत करो तुम जाओ जाकर उन राक्षसों को खतं करो तुम जानी जाओ झाल खाल जाकर घो को सम्षब ये जाओ पर वैब है कर दो दो לת्म कर दो जो ए बुटा कर दो जियू झाल। कि लग dried, हाई भाई चाns वाई सुचा हाए कहा बेडना से सकत्वा हाए कि अ चुछ बदाते को भाई सिनल कि अ, है झाल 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 झा आको राग के सामने इस वहा है मैं, रुक जाओ दोके बास तो हो ही तुम और क्या, किसी के हक टारे भी बन जाओगे This movie is encoded by Babahd.com She's okay now, you can take her Thank you doctor, welcome Phone दो ठाले Hafton जाओ, ठीक है Hi Papa Hmm क्या बात है पापा आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे है ऐसा कुछ नहीं बेटा पापा क्या बात है As usual Are you sure? बस काम की वज़े से वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ बता दूगा अच्छा राम मुझे बता रहा था कि तुमने दो दिनों से कुछ भी निखाया है ऐसे क्या बात हो गई? बताओ तो बेटा कुछ नहीं पापा बस थोड़ी सी ओफिस के टेंशन है Are you sure? यह भगवान हमें रोज खाना तो देता है पर बीवी यह फैसला करती है कि बिरियानी खानी है की घास फूस इसलिए कभी भी बीवी को नाराज मत करना वा, सूपब डायलोग्स अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी को कंट्रोल कर पाया न तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोहफे में दे दूँगा अपनी नाराज बीवी को मनाना कैसे है यह मेरे काम की चीज है अगर आप अच्छे से तयार होकर पर्फ्यूम्स लगा कर जाकर उसे गले लगा कर किस करोगे तो उसका गुस्सा छूम मनतर हो जाएगा अरे वाँ, वाँ, क्या आइडिया है अरे सुनो क्या है साब माल कीन का है अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई न साब अच्छा सेलरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाग सूझ रहा है क्या मैं अपनी बीबी की बार में पूछ रहा हूँ वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना कहां गई है चट पर मजाग मजाग करना जरा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से भार निकाल दूँगा है हस क्यों रही हो मैं तो पहले से इच बार हूँ ना साब पंच लंच टाइम पर आना बताता हूँ तुझे बेबी आज मैं तुम्हें प्यारा सब बेबी दूँगा बेबी मैं बेबी पॉफ्यूम कैसा लगा अच्छे खु़ी हूँ है ना इसकी मैं तुम यहां हो तो फिर यह कौन है मुझे पता था कि तुम ही हो पता था उसके बाद भी गले लगाया मेरा वो मतलब नहीं था शादी में फेरे मेरे साथ लिए तुमने और मेरे गेर मॉज़ूद्गी में यहां रुमाज का चर्पिते हो मैं तो एकदम तरो ताजा दो हजार रुपे का नोट हूँ यह बैन हुए एक हजार के नोट को क्यो छूँगा सही का न क्या बोलो दरलो चलो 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 नमस्ते माजी आप यहां कैसे है? तेरे ले खाना लाई हूँ बेटा अरे माजी इन सब की क्या ज़रूरत थी? तुम किसानों की भूट का कितना खयाल रखते हो हम सब के लिए कितनी महनत कर रहे हो तो हम तुम्हें खाना नहीं खिला सकते क्या बिटा या तू सबकोगर खिलाओ ना लो भिटा लो गीता मेरी बात मानले आर्या को फोन कर ले कर ले ना गीता आर्या ए गीता, रोग यू रही हो तुम? पापा किन्दा बेठीक नहीं है क्या हुआ? अरे बस बस दोस्त, यही रोग दो अर्या, कहां जा रहे हो तुम? मैं तो अपने घर जा रहा हूँ क्या? तुम साथ नहीं आओगे? मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे तुम जाओ ना कुछ नहीं सोचेंगे वो तुम तुम मेरे दोस्त हो ना? फिर से इसका दोस्ती का राग शुरूर हो गया बोलो? हाँ, दोस्त, दोस्त, सिर्फ दोस्त अच्छा? चल निकल बेटा बाइ पापा, यह सब कैसे हुआ? कुछ खास नहीं बेटा बस बीपी लो होने के वज़े से बेहोश हो गया था बेबी, डोन्ट फ्राइ क्राइ, आई नो गीता तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है? वो दादी मुझे लगा डॉर्टर का खिला खिला फेस दिखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मैंने फोन कर दिया था लुक एट हिम, हाव शाइनिंग पर तुम्हाई कैसे? दीदी, क्या मुझ रही है? क्या फरक पड़ता है कि वो कैसे आई हो? बस आ तो गई है ना? पापा, आपने का था ना लो बीपी हुआ है ये क्यासे हुआ? पिछले कुछ दिनों से जीजाजी बहुत परिशान है जब से बैंगलूरू से आये हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा? बताईए मुझे दरसल बिटा अब धरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठक गए है कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे तुम लोगों ने यहां भीड क्यों लगा रखिये क्यों खड़े हो यहां पर? जाओ, जा कर अपना अपना काम करो ना, जाओ तु जिन्ता मत कर बिटा तु जा बेटा जा कि आराम कर खिन्ता मत करी दिन्ता मत कर दो कि आपना करेंगे ममे, ब्रो, पता है तुछे ये सब ब्रो, तु ये भी नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ पत्नी हाईवेपर पती के साथ बाइट पेचा रहे थी और गिर गए बेचारी, कितनी चोट लगी होगी उसे अरे उसे कुछ हुआ होगा तो उसका पती उसे देख लेगा तुम मुझे देखना भाई मेरी आलब तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है तो अभी भी नहीं पूछेगा कि ये सब कैसे हुआ अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा कि बातरूम में गिर गया है न नहीं, मैं तुझे सब सच बताऊंगा तो बता मेरी बीवी ने मुझे मारा क्या बोल रहा यार? तेरी बीवी में इकनी ताकत आई कहां से? अं, उसने अकेले नहीं मारा उसने तो जरिक मेरा थोबडा भी गाड़ा है अरे, दिखा तो मेरी नौकरानी ने मारा मुझे मैं बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा है तू मैंने उसे अपनी बीवी समझ कर गल्दी से गले लगा लिया अबे तू भी न, गले लगाने के बाद भी पता नहीं चला कि तेरी नौकरानी है या तेरी बीवी है लगा तो था, पर मैंने सुचे शायद मेरी बीवी सुधर गई है और उसने अभी मुझे गले लगा लिया न, न, तू एज़े नहीं सुधरेगा, मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ भाबी, मैंने जुनाएं कि आपकी नौकरानी बहुत सुन्दर है या अपना पती मलद लीजे या आपकी नौकरानी मेरे किताब, किताब कहां गई कहां जा रही हो? बेंगलूरू जा रही हूँ मैं तुम्हारे पापा, तुम्हारे ये लड़का ढून रहे है मैं उसी से शादी करूँगी, जो लड़का पापा को पसंद आएगा वैसे एक बात कहूँ आपसे आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लो बत्मा आपको बत्मा जा रही हो बाइ बाइ तुम्हारे तु एक्जाम्स है ना? होस्टल में पढ़ाई करने के बजाए तुम मुझे या मंदिर में क्यों लेकर आई हो ओ हो इतना भी नहीं पता तुम्हें एक्जाम में पास होने के ये भगवान को तुम मनाना ही पड़ेगा ना अब एक और मंदिर है बस ये आखरी है चल Unter करा ग एइ ओ एँ गीटा क्या हुआ तुम ठग है तुम रही हो गिए? है तुम रूख Northeast मुझे ये शोया चोया चंड़ी की इबमत देए मैं फेल हो जाओंगी ये प्राथला उत नहीं रह जाएगी मैं फेल हो जाओंगी इपेल आउएा ए गीता ये देखो, पूरे मन से भगवान को याद करो, ये दिया बुझना नहीं चाहिए क्यो? तुम प्रार्थना तो करो, मैं बताता हूँ हे प्रभू, हे प्रभू, दिया बुझने मत देना, प्लीज, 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 प्ल देया किजी देया किजी, अरे, ये नहीं पूजा, सरस्वधी देवी की पूजा करने से कलाम साइंटिस नहीं बना, लक्षमी माता की पूजा करने से अंबानी अमीर नहीं बना, मैं कुछ समझी नहीं, मैंने हाथों से यसे ढखा है, ये मेरी कोशिश है, और ये दिया बिना पुझे जलता रहा, यह मेरी कोशिश का एक फल है, थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ेगी ना, सब कुछ भगवान पर छोड़ देंगे, तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा, हम बिना कोई कोशिश करें, भगवान पर सब कुछ छोड़ दें, तो क्या भगवान भी हम वो चीज देगा, देखो गीता, तुम पढ़ो, जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो, फिर बाकी सब भगवान पर छोड़ दो मुझे हासिल जाना है, लेकिन क्यों? जल्दी से हासिल ले चलो क्या हुआ गीता, मैंने कुछ गलत कह दिया, क्या ओहो, मुझे, मुझे पढ़ क्या हुआ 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 है मिस्टर शंकर, कोर्ट ने नोटिस बेजाए, आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाडख मत करो, इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कंपनी की साइन की हुई फाइल है मेरे पास, जिसमें लिखाए कि यह जगा पर केमिकल फैक्टरी बनेगी सेखिनिचर? यह लग लिए जान बोज कर ही तुमने गंदा माल इस्तेमाल किया डैम की दिवार को गिराना तुमारी चाल थी तुमने किसानों की जिन्दगी बरबाद कर दी है साब जी, हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हम सब की जिन्दगी बचाने आये है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी जमीन आपको दे दी एक बार भी हम नहीं सोचा लेकिन आपने हमारे साथ धोखा किया है जेस मिंटी के हमारे पुरवज उने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से में प्यारी आपने हमें पानी और हरी समीन का सपना दिखाया आपने हमारी सिंदेगी बर्माद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बर्माद हो जाओगे जैसे हम बर्माद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बना दी होगा तिए एप ए मांजास, कि हम आएका भर दो! बड़े लृटे हैं डीजेडिकी सुमौनागा यशाने सुमौनागा मरोसे कर दो मैं कर दो कर दो कर दो एंट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तढह भूजियर स्पीछिछ, विhern अे जिला अे जिलाभ और को ये जला को भॉता इन वा दिर अे जो हुआ हुआ Tout की अे जला कॉ पिलाओ भूदम यौद sniff क्या किया इसमेऄ क्या किया है किनने सचो सच बता यह कुछ नहीं बोलेंगे सर एन्होंने साप के साथ धोखा किया है धोखे बाज है इनसान मैं आपको बताता हूँ सचा क्या है तरसे लुए का बोल क्या ये सच है बोल बता हमें सच क्या है पैसो के दादश में मुस्से गलती हो गई मैंने पुलिस और उस वकिल का साथ दिया मुझे माफ कर दीजे अरे पापी बुचाओ मत मारियो से अगर पैसे ही कमाने हैं न तो मेरे पापा का बिजनस बहुत बड़ा है सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो सिर्फ मेरे वादे को पूरा करने के लिए मुझसे एक भी सवाल किये बिना वो ये डाम बनाने के लिए तयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये और उन्हें अपना पैसा इसमें लगा है आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी वो महान इनसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे ना ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे अरे ये तो आपके लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहे इने कितनी भी बेजज़ती बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मोल समझने वाले देवता जैसे इंसान मेरे पापा है एड़ोकेट को लकरणी को फोन करो इन लेगल इशुद को वही हैंडल करेंगे हमारे जैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सा मेरा फोन डिसकनेक गया अभी बताते हूँ हम इस तरह का डान प्रॉजेक्ट पहली बार बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लेगली खरीदी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे खियाल से इसके पीछे किसी मिनिस्टर का हख लगका है अभी हम राजनीती के बार में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाल हमारा ध्यान इस बात की सब्सक्राइब ना चाहिए कि हम अपने इस काम को कैसे प्रॉजोगी नहीं कि बात क्या ये प्रॉजेक्ट हमारी कमपनी के लिए बहुत प्रस्टीजिस है बहुत करते करते फोन कार दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डाम का प्रॉजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे हैं पर हमें ये प्रॉजेक्ट बहुत चल पुरा करना हो आ रहे हो पापा, फोन उठा लो सॉरी, सॉरी क्या बात है? चिला क्यों रहे हो तुम? अच्छा ठीक है, क्या बात है? मैं हास्टल में हूँ, यहां आजाओ जल्दी आओ आने दोर से मैं बताती हूँ हाँ क्या है? अरे हालो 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 मैं हूँ बेटा पापा अब अगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं बाद में फोन करूँ बात क्या है पापा? कुछ खास नहीं बेटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने ही खास रिष्टेदार से करना चाह रहे हैं मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं रही बेटा पापा शादी हाँ अगर तुम्हारी मर्जी हो तो ही पापा मुझे थोड़ा सोचने के लिए बग दीजे मैं आपको फोन करते हूँ ठीक है बेटा अच्छी बात है उसे थोड़ा सोचने के लिए बग चाहिए मैं उससे बात कर लूगा ठीक है भाई साब अच्छी बात है विशू क्या बात है इतने गुसे में क्यों पूछ रहे हो अब क्या कह दिया मैंने इतना ही पूछना हो क्यों बुलाया है कुछ नहीं क्या कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा तो तुम्हारे पापा मुझसे जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बखवास कर रही हो तुम्हारे पापा इंपोर्टन हो सकते हैं वैसे मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन है देखो, मेरे पापा के बार में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है, मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते करती हो तुम मैं पागलो जैसी बाते कर रही हूँ तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जा, मैं आ गया हो न, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ न, बात क्या है? बात यह कि मैं घर जा रही हूँ क्यों? उरुने लड़का डून लिया है इसलिए तो तुमने हां कह दिया क्यों? हां नहीं बोली चाहिए थे तुम हां कैसे कह सकती हो? अपने पापा की पसंद को मैं ना कैसे कर दू? तुम कौन होते हो मुझे यह बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? अज़ अज़ करेश करना है तुम दोनों के बीच क्या है? बताओ क्या है? तो क्या? हम दोस नहीं है? लो फेसे शुरू हो गया दोस्ती का नाटक तुमने मुझे दोस्ती के नाम पे दोका दिया तुम दोके बाज हो, यह वाल चीटा! एई, इंसल्ट करोगी मेरी, मजाब उड़ाओगे मेरा, परिशान करना है मुझे मुझे पता है, उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारी कंधे पर हाथ रखा था और एक्जाम हाल के बाहर सबके सामने तुम्हें गले लगाया था, इसलिए तुम्हें ये बोल रहे हूँ ना, ठीक कह रही हूँ ना मैं, ठीक, मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी सोच इतनी छोटी है बस, छोटी सोच मेरी नहीं तुम्हारी है, मेरे दिल में कुछ और और जुबान पे कुछ और ऐसा नहीं है, मेरे दिल की बात तुम अब सुनो, मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ I love you इतनी हैरान मत हो, I love you बोलने के बस दस सेकंड बात, मैं तुम से ये कह रहा हूँ कि मुझे तुम बिल्कुल पसंद नहीं हो, yes, yes, I hate you I hate you चुकि जानती हो, तुम जैसी पागल रटी के साथ रहा ना, तो मैं भी पागल हो जाऊँगा भगवान का शुकर है कि मैं बज़ गया जो तुम से शादी करेगा ना, जिन्दगी बरबाद हो जाएगी उसकी एई, क्या कहा, बरबाद? तुम्हारी तरह कोई एरा गेरा नहीं होगा, बहुत खास होगा अचर? ठीक मेरे पापा मेरे शादी किसी राजकुमार से करेंगे देखते हैं, कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से शादी करके जितनी खुशी तुम्हे राजकुमारी बनाकर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता, तुम भी देख लोगी पापा हाँ, बोलो बेटा मैं शादी के लिए तयार हूँ तुम तयार हो? पर तुमने तो सोचनी के लिए वक्त महागा था मैं ये सोचने के बाद ही बोल रही हूँ पापा, मैं शादी के लिए तयार हूँ बेटा तुने अच्छी तरह से सोच लिया है ना तू तयार है ना हाँ पापा मैं तयार हूँ अच्छी बात है मैं घर आ रही हूँ हाँ ठीक है गड़ी भिजदे तो जोती गीतारे शाधी के लिए हाँ कर दिये तू गड़ी कर रही है गुस्से में लिया हुआ फैसला कभी ठीक नहीं होता तो बात यह पच्छताएगी आरिया से अच्छा लडगा तुझे जिंदेगी में कभी नहीं मिलेगा देख मुझे पता है कि तू आरिया से प्यार करती है और जिससे तू प्यार करती है उससे दूर जाके तुझे कुछ भी हासल नहीं होगा गीता गीता अपने इस एगों के चकर में न तेरे दिल में जो आ रहे है किरे प्यार है उसे मत मार प्लीज गीता मत चा यार गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शादी करूँगी उनकी खिलाप नहीं गीता गीता आजा बेटा पापा आजा बेटा मैं ठाक कही हूँ थोड़ी देर आराम कर लू अच्छे बात है जाओ सहाब आज क्या हुआ आ आ रहा वो कौन है जी सहाब भाई सर पापा पापा अच्छे कोन है बेटी मेरा दोस्त है पापा बिलकुल नहीं उससे दोस्ती तोड़ दो क्यों पापा कुछ साल पहले है हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे एक दूसरे में जान बस्ती थी अभी तुमारी करियर की शुरुआत है और तुम्हें सरकार से इतना बड़ा प्रजेक्ट मिला कॉम्रेचलेशन्स मेरा तोड इंजीनियर बन गया खा खा मिठाई खा मसब बैंगलोर छोड़ कर वापस आजा मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है जो मेरा है वो तेरा ही तो है आजा हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे यार मेरी जिंदगी में और मेरी पढ़ाई में तुमने बहुत मदद किये लेकिन अब अगर मैं कुछ नहीं बन भाया तो मुझे लगेगा ये तुभारी बैज़ती है इसलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए दंगनूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए ए बदमाश काम के लिए रुक रहा है या फिर कुछ और अरे यार ऐसे कोई बात नहीं है देख रही हो न मा तेरे लिए लड़की भी मही ढूड़ूँगा और शादी भी मही कराऊँगा वाड़कर देखा ना मा कैसे एग़ाँ जालता है तो तुम भी जाड़ो इधर तु मुझसे दूर जारा है और उधर मेरी बहन मीरा भी मुझसे दूर है तो तू फिर से शुरू हो गया, देख रही न भावी, देखो, तुम दोनों भाई बहन को, मैं भला क्यों दूर करूँगा, मीरा मेडिकल की पढ़ाही करना चाहती थी, तो उसने तैयारी की, मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया, मैंने उसे पढ़ने दिया, गलत क्या किय मैं बच्पन में मीरा के बागेर कभी नहीं रहा, क्योंकि तू बैंगलूरू में है, इसलिए तुछ पर विश्वास करके ही मैंने उसे बहाँ बेजा है, तू बिलकुल फिकर मत कर, उसकी जिम्यदारी मेरी है मेरा प्यार सचा है, और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ, सच में, मैंने ये फैसला बिलकुल भी जल्दबासी में नहीं किया, मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बता रही हूँ मैं कल ही इस बारे में नहीं सिम्ह से बात कर लेता हूँ भाईया को अभी कुछ मग बताना, मेरे एक सान सोचानी दो, तुम्हें तो बताई है न, उन्हें कितनी जल्दी गुसा आजाता है, अगर वो नहीं मानें तो मेरी बढ़ाई में करवा देंगी और मुझे सबरतस्ती घर वापस लेका चले जाएंगे चीक है, कल मैं किसी ज़रूरी काम से भैदरा बाच जा रहा हूँ, वाबस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे, अपना खयाल रखना देर गाईश मान भाव क्या हुआ, आज के दिन भी इतने उदास है मीरा की बहुत यादा रही है मुझे, उसके बिना हरते वहार, बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो आप इतने परेशान है, जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका क्या मतलब है आपका, शादी नहीं करवाएंगे उसके करूँगा ना, बिल्कुल करूँगा पर उसके लिए अपने ही गाउं का, अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूड़ूँगा ताकि मीरा, शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से ढूड़ेंगे ऐसा लड़का आप, क्यों हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है वहेश, तनका पूरी चाही तो यह मंदरी से काम किया कर ये कौन सा तरीका अपने माली को लूटता है गया आओ विश्वा, ये परवरिक एकाउंट्स की किताबें हैं आप ही देख लीजिए, इनका मन तो आज भी मीला के ही पास है परिवर आप देख तो लेती मालकिन तुमने चेक कर लिया न विश्वा, हाँ चेक कर लिया तुम पर हमें पूरा भरोसा है, जाओ जी साफू, मैं चलता हूँ जोटी, कौन है पोन पर मीरा, हाँ, मात करो मीरा, हाँ भया, मैं ही हूँ, कैसे हैं आप सब हम सब तो ठीक है, पर तू तो हमें बिल्कुल भोली ही गई किपने महीनी होगा तुझे देखे परसों में तुस्से मिलने बैंगलोरू आ रहा हूँ अब मत आईए भया, पर क्यों? फिलहाल मैं बैंगलोरू में नहीं हूँ तो फिर? मैं बाहर क्यांप में हूँ भया फिर तू हम सब से मिलने कब आईगी मीरा? क्यांप की वज़े से एक चिके से दूसरी चिके जाना पड़ता है भया पक्का नहीं बता पाऊंगी की कब आऊंगी इसके खत्म होने में तीन-चार महीने और लग जाएंगे क्या कहा? तीन-चार महीने और? हाँ भया, एक बार खत्म हो जाए तो मैं सीधा आपके पास घर ही आ जाऊंगी भया अच्छा ठीक है, फोन करके हाल चल बताती रहना ठीक भया नीरा, कॉंग्रिजिलेशन्स, मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी तुम्हारी, तीसरा महीना चल रहा है तुम्हें अमजमान, लड़के का नाम अभी है डॉक्टर, आपके परिवार के लिए अतियुत्तम सही है लक्षोल, क्या चल रहा है यहाँ? देखिए न, मीरा की और इस लड़के की कुंडली बिलकुल मिलगा इस लड़के की कुंडली मिलाने के लिए तुम से किसने गहा? डॉक्टर है वो किसने बताये? इसने? पढ़ने जी, उठिये, उठिये यहां से, ले जाईए यहां से लड़का अच्छा है कुछ भी हो जाए, मैं अपनी बहन की शादी बाहर के लड़के से हर्गिस भी करूगा अब भू डॉक्टर है चाहे कोई भी हो, मुझे इमांदार और मेहंदी लड़का इसी गाउं से चाहिए अब आपको इतना इमांदार लड़का कहां से मिलेगा? अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया तुम साब कोई गलती होगी तुम माफ कर देना कल से काम पर मताना बगवान के लिए मुझे ऐसा मत बोलिये साब आप मुझे लात मार के बाहर निकाल दीजी मैं फिर भी इस घर को छोड़ूँगा निशा मैं आपका नौकर बन के रहूँगा विश्वा ऐसा मत कहो आज से तुम इस घर के नौकर नहीं परिवार के सदसे हो मैं कुछ सम्झा नहीं तुम्हारी और मेरा की शादी हमने तैक कर दी है रह साब जी हाँ विश्वा मा विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है और हमारी मीरा के लिए इस से बेहतर लड़का नहीं मिलेगा गले रे जाओ बाई अच्छो होगा अगर आप शादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात खर ले तो नहीं रहे वह खलत होगा वह क्यों भाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने आपको मीरा कापती खोशित कर दिया तो परिशानी किया है उसे पता भी नहीं चलेगा आप उसे मिले हो बाई, भावी तो होसल में आई ही नहीं क्या मतलब, इस वक तो होसल में नहीं है तो कहां गई है कहां जा सकती है वो, कहां गई हो ही जा के दिक ओटो में को ना है हां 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 मिया विश्वा तुम यहां कैसे यह सब क्या है यह बत मेरे बैया को मत बताना विश्वा प्लीज मत बताना बैया, रजिस्टेशन कल सुबा दस बजे कि लिगे उसके बारे में तुमने हां हां विश्वा क्या हुआ बात क्या है साब जी मीरा हां मीरा शंकर शंकर मीरा मेरी बहन है वह ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शर्म से सर जुग जाए शंकर मेरा जिकरी दोस्त है वह मुझे चुखा नहीं देगा कभी नहीं इस परिवाद मेरे बहुत है साइन है अगे आपको गलत रखता है मैं जूपने रहूं तो मेरी जीब कार जीब याब साब जी साब जी मेरा मेरा प्रागिनांट ए साब जी जाए साब जाए जाए मेरा जुखा जी जोका जी तो कर दिया उसने इंकोड़ेड़ बादा एच्टी डाद काम मीरा? प्रेगनेंट है? मीरा? आपको पता नहीं? उसने शंकर से शादी कर ली है क्यों सुन्रहों? सुन्रहों? मैं अपने किये हुए वादे को पूरा नहीं कर सका मुझे माफ कर दे इश्वा आप क्यों माफी माँग रहे हैं साब? आपके तो कोई खालती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं चाहूँगा मैं अभी भी आप से कह रहा हूँ मैं आपकी बेहन से शादी करूँगा यह तुम क्या कह रहे है विश्वा अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बेहन जोती से शादी करने के लिए पर गयार हूँ इसे कहते हैं सचा दोस्त क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा अभी तक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस पार तुझे मेरी बात मानी होगी मेरी बात मान तूसे भोल जा गीता क्या तो आरिया से प्यार करती है अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इंसान से शादी मत करना बिटा तुने अभी हा कह दिया पर सारी तयारिया हो जाने के बाद उन्हीं शर्मिंटा करके चली मत जाना सब के सामने उनका सिर चुक जाएगा गीता बस मा बचपन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा उस राजकुमारी की सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज़ पर हाथ रखा वो मुझे ला कर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खुशी में ही अपनी खुशी ढूंडी जिसके बास प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोगा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जिन्होंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शाय ठीक से पापा बोलना भी नहीं जानती थी मेरे जीने का कोई मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोट पहुचाएं मैंने पहले भी कहा था आप भी कह रहे हूँ मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शादी करूँगी उसके अलावा किसी से नहीं करूँगी मा दादी अब हमेशे मुझसे कहती थी न कि मेरा पती एक राजकुमार होगा में को श्री राम की तरह है न वो सब जूट है कोई चम से ही राजकुमार या श्री राम नहीं बनता है दादी वो श्री राम है या नहीं, इस बात का पता चलेगा, कि वो अपनी बीवी को कैसे रखता है, जिंदगी में सरूरी नहीं, हम जो चाहे वो हमें मिल जाए, अपने प्यार करने वालों के लिए, कुर्वानी देना ही सिंदगी है, आपको गीटा के बार में कैसे पता चला, आरिया, कितने सालों तक मैंने तुमसे एक बात चुपा कर रखी, लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया, गीटा, अरे गीटा कहा चलेगा, भया, गीटा कहीं दिखनाए नै है? अजिसने हमें दोका दिया था ना आज उसने और उसके बेटे में मिलकर किटनेप कर लिए आय, यह जो एसब कहां पर है वो भै कहां है तू फार निकल कि बाला राला निकल कि अख Clement on कि युझा थे अखे वह कि अखे लुझा फिरे लुझा कि अइल, दुर्द के दुना है. हैकानि. कर दो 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 खम प्रेश बाओ को बाओ को वाने झाल बाओ को अ अे जड़ से जडने घरता का तो घतार की इता गाल जा झाल जाए। किया आप थग गए? आप को एग बात बताँ आपके बेटी गीता को मैंने किर्णापने किया आप खोदी देख लेशे आपके पूंके खिंगा लेशे लेए आप चौक क्यों गए? उन्होंने ये फैसला किया और उन्हें सच का पता चल गया आपको मों सच नहीं जानना जो किसी को नहीं पता इरा प्यार सच्चा है ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाहती हूँ भाईया शंकर? जी भाईया इनका नाम और आपका नाम एखी है शंकर थक्टर शंकर भाईया एकाउंट्स तो मैच ही नहीं हो रहे हैं मुझे डर है कही हम पकड़े ना जाएं अदे रुक जा मैं बताता हूं कि अकाउंट्स कैसे बराबर करने हैं शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में है कहां से दूटेंगे आप ऐसा लड़का हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है तनका पूरी चाहिए तो इमानदरी से काम किया कर अपने माली को लूटने चला ये कौन से तरीका है ये फरवरी की अकाउंट्स की किताबें है विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरुसा है जाओ क्या का तीन चार महीने और जी भया ठीक है मीरा फोन करके हाल चाल बताती रहना जी भया मीरा अब क्या करेंगे मुझे ये बच्चा चाहिए हलो हलो मीरा है क्या हाँ है एक मिनेट उसे बलाती हूँ हलो भया क्या हुआ इतने दिनों तक तुमने मिजे फोन नहीं किया माया वो ऐसे ही वैसे ही सब ठेक तो है न जी भया कोई परशानी हो तो आप आराम से कार्म ख़र्म करके आईए यहां सब कुछ ठीक है ठीक है वो जरूर कुछ परेशानी में है और मुझे से छुपा रही है भाई ओपर का पैसा कितना रखो मैं कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शारी बाहर वाले से नहीं करूँगा मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे होगी मुझे से बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे पहले नरसिमा से बात करनी चाहिए थी भाईया पर अभी तुम चुपराव मीरा तुम दुनों इसी वक्त मेरे साथ काहों चल रहे हो भाई भावी दोजल में आई ही नहीं देख तो आटा में कौन आया है विश्वा यह सब क्या है भगबान के लिए यह बात भाईया को मत बताने पर तेरे भाई ने तो तेरी शादी मेरे साथ तै की थी ना जी क्या बोल रहे हो तुम तुम्हारी शादी मुझ से हो लिए है हमारे घर के नौकर हो लूँ मुझसे शादी करने का ख्यार तुम्हारे बन में आया भी कैसे मैं डॉक्टर शंकर से बहुत प्यार करती हूँ और उनसे मेरी शादी भी हो चुकी है एक्सक्यूज मी रोकिये प्लीज क्या होँ शंकर सर मीरा को अखेले लगेज पैक करने में परिशानी होगी मैं उसकी मदद कर देता हूँ सौरी शंकर टेंशन में ये बात में भूली है रहा कोई बात नहीं सर मैं चला जाओंगा मेरे रास्ते में जो आएगा मैं उससे खत्म कर दूँगा मीरा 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 चला अरे बापे मीरा ये होस्टल के जाब यहीं भूल गई भाई होस्टल जारा वापस चलो आराम से मीरा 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 व अ मीरा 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 झाल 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 बाई, कोई आरा चलो भागते हैं, चलो मीरा, मीरा, मीरा ये सब क्या हूँ? किस ने गिये सब? शंकर, मीरा, क्या भाद मुझा बताओ, ये सब किस ने किया? विश्व विश्व बच्छे को बच जा लेना बच्छा लूँगा मीरा बच्छा लूँगा डॉक्टर जल्दी करो प्लीज। इस मोवी इस इंकोड़ेद बाबाह्ट.com Sir? Hmm? Sorry. हम शंकर को नहीं बचा पाए. हमने बच्चे को बचाने के लिए उपरेशन किया है. 7 मुंस, प्री मेचुर्ड बेभी. मिरा? Mm-hmm. प्री मिराए. भाई पक्का मर गया होगा. काफे प्लिकर दीए विए. चलो यहां से चलते हैं एक्सिडेंट के बाद आप सड़क पर बेहोश मिले चार लोगों ने आपको हॉस्पिटल में एड्मिट किया इस बात को तकरीबन चार हथे वोच चुके हैं अब चार हथे से ट्रांस कुमा में थे लोगोच बात को अगर उस दिन मैंने मर्सिम्हा को सच बता दिया होता तो तू कभी अनाथ नहीं नहीं पर अगर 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 मैंने उसे सच बताया तो इसकी पेहल वित्वा हो जाएगी यह सच किसी को बतानी जाएगी मेरे आशूं से तुम्हारी आखों में अगर आशू आते हैं तो आज के बाद मैं कभी नहीं देंगा तेरे चेहरे पर मुझे हमेशा हसी दिखन चाहिए आज के बाद मैं तेरे नहीं जीव पर अगर अगर आशूं पर अगर आशूं अगर कोई पास गया तो मैं इसे मार दूगा मैं अगर अगर इसे मार आशूं आशूं औंसे सरी ग filmHao मैं अगर आशूं अगर आशूंआई यावर नहीं फहरे आशूंआए आशूं पर आशू खल मैं पर आशूं जीव Sum. रोग जा शांकार मैं इसे मार दूगा तेरि वज़ा से मैंने अपनी बहन को अपनी आँखो के सामने मरते हुए देख यह जो पुस्यापनी बहन पाता उसके पेट में बल रहे बच्चे को मारने की हिम्मत तुझे कैसे हुई जिसे अपनी परिवार के साथ रहकर जिन्दगी की हर खोशिया जीनी चाहिए थी उसे तुने अनात बना दिया वो अपने भाई से माफी मानना चाहती थी सिर्फ तेरी वज़ा से नहीं मान पाई बहुत दर्द सहे उसना मैं यसे किला कि मुझे मौप कर दे व रहक हो और साथ मुझे मुझे वे लाईLY जो गंती उस्वब की अब वही गंती मैं दुबारा नहीं करना चाहता हूँ तुमारी बेटी मैं यहां आपकी बेटी को भगाने नहीं आया था बस आपको ये बताने आया था कि मेरे पापा धोके बास नहीं है एक सच्छे दोस्त है शलकर करता लूस्त है इज करते हैं